Hey everyone, welcome to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब ठीक होंगे और अपने घर पर सेफ होंगे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो बहुत सारे कमेंट आते हैं कि मैम delivery room में क्या होगा, क्या क्या प्रोसीजर होता है, डॉक्टर क्या करते हैं। तो ऑल ओवर जो भी नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस होती है, जहाँ से शुरू होती है और जहाँ से ख़त्म होती है, तो पूरी मैं छोटी सी वीडियो के अंदर आपको सारी बातें बताने वाली हूँ। क्योंकि जो खासकर पहली बार माँ बनते हैं उनको बिल्कुल भी पता नहीं होता कि नॉर्मल डिलीवरी होती है, जब labour room में होते तो तब क्या होता है, तब आपको क्या करना चाहिए, चीरा लगता है, किन महिलाओं को लगता है, ऑल ओवर बहुत सारे मन में डाउट होते हैं। तो सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की बेल को ऑन जरूर कर लें। उससे क्या होगा, जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूंगी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी और आप मेरी वीडियो डेली देख सकेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो भाई सबसे पहले तो बात करते हैं कि आपको हॉस्पिटल के अंदर कब जाना है, आपको लेबर पेन कैसे पता चलेगा कि अभी लेबर पेन शुरू हो गया। क्योंकि कई बार क्या होता है, आठवें नौवें महीने के अंदर हमको फॉल्स लेबर पेन भी होते हैं, जो लेबर पेन की तरह ही होते हैं, लेकिन उनमें और उसमें ये फ़र्क होता है कि एक तो हमें दर्द कम होता है फॉल्स लेबर पेन में, और अगर हम पोजीशन चेंज कर लेते हैं, जैसे हम बैठे हैं तो खड़े हो जाइए और खड़े हैं तो बैठे ही, तो इससे पोजीशन चेंज करने से वो बिल्कुल बंद हो जाते हैं। और वो कभी-कभी आते हैं, जैसे दिन में एक बार आ गए, छः घंटे में एक बार आ गए, एक घंटे में, उसका कोई भी टाइमिंग नहीं होती। लेकिन जब आपको लेबर पेन शुरू हो जाता है तो वो बिल्कुल बंद नहीं होते। आप खड़े होइए, बैठिए, कुछ भी कीजिए। अब बहुत सारी महिलाओं के मैंने ये क्वेश्चन रहता है, पता कैसे चलेगा लेबर पेन स्टार्ट हो गया। तो अगर आपको कमर के अंदर से दर्द शुरू होता है और फिर आपको पेट के निचले हिस्से में ज़्यादा इतना ज़्यादा पेन होता है जो आपने कभी तक आज तक सहन नहीं किया, तो आपका लेबर पेन होता है। और उसकी टाइमिंग सबसे पहले आपको वो एक घंटे के अंदर आ सकते हैं, फिर आधे घंटे में आएंगे, फिर पंद्रह मिनट में आएंगे, और लास्ट के टाइम आपको हर एक मिनट के अंदर लेबर पेन आएगा। और गाइस पेन बहुत ज़्यादा होता है, मैं ये नहीं कहूँगी बहुत सारे यूट्यूबर बोलते हैं कि पेन नहीं होता, बिल्कुल पेन होता है। इतना पेन होता है कि आपने ज़िंदगी में कभी भी सहन नहीं किया। लेकिन क्या है होता है कि जब हमारा बेबी होता है तो उसके लिए महिलाएं सहन कर लेती हैं, और महिलाएं वैसे ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं। तो गाइस जब आपका लेबर पेन शुरू होता है तो आप डॉक्टर से बात कीजिए और हॉस्पिटल के अंदर जाइए। जब आप हॉस्पिटल के अंदर जाते हैं तो डॉक्टर, जो डॉक्टर अपनी ये दो फिंगर होते हैं इनकी हेल्प से आपके प्राइवेट पार्ट में हाथ डालकर ये देखते हैं कि आपके सर्विक्स ने कितना मुंह खोला है। सर्विक्स क्या होती है? बच्चेदानी। बच्चेदानी का जब बच्चा बाहर आने को होता है तो दस सेंटीमीटर तक बच्चे का जन्म लेने के लिए सर्विक्स खोली होनी चाहिए।
लेकिन अगर आपकी सर्विक्स दो सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर खुली होती है तो डॉक्टर आपको इतने वेट करने के लिए बोलते हैं। या कभी ऐसा भी होता है कि अगर आपकी पाँच या छः सेंटीमीटर सर्विक्स खुल जाती है तो डॉक्टर वहाँ पर आपके प्राइवेट पार्ट में एक जेल सा लगाते हैं, जिससे क्या होता है सर्विक्स जल्दी ओपन हो जाती है। जब आपकी सर्विक्स दस सेंटीमीटर खुल जाती है तो तब आपको labour room में ले जाया जाता है। और labour room, जब आप labour room में जाते हैं तभी से बच्चे की जो जन्म की प्रोसेस शुरू होती है। वहाँ पर जाने के बाद आपको एक छोटा सा बेड मिल जाता है। इतना बेड होता है कि आप अपने पैर भी फैलाकर नहीं लेट सकते, बिल्कुल छोटा बेड होता है जहाँ पर आप अपने पैर मोड़कर ही लेट सकते हैं। फिर डॉक्टर आपको जब पेन आते हैं, हर एक मिनट के अंदर पेन आते हैं, तब आपको डॉक्टर पुश करने के लिए बोलते हैं। पुश आपको कैसे करना है, आपको हाफना बिल्कुल भी नहीं है। आपको ऐसे नाक से सांस लेकर आपको ऐसे सांस लेना है, आपको ऐसे हाफना नहीं है, आपको लंबी लंबी सांसें लेकर मुंह से सांस छोड़नी, नाक से सांस लीजिए तो इससे क्या होगा, बच्चा नीचे की तरफ आएगा। अगर आप ज़्यादा हाफती हैं, <laughs> ऐसे करती हो तो बच्चा ऊपर की तरफ चला जाएगा। देखिए पेन बहुत ज़्यादा होता है और जिस टाइम हमें पेन होता है उसी टाइम हमें आराम करने की ज़रूरत होती है, लेकिन जब आपको पेन आता तभी आपको पुश करना होता है। पुश कैसे करना है, जैसे आप इंडियन टॉयलेट में जाती हैं, जब आपको जब आपको कब्ज की प्रॉब्लम होती है तो आप पोटी जैसे करते हैं वैसे ही आपको जोर लगाना है। जैसे आप पोटी करते टाइम जोर लगाते हैं वैसे ही जोर लगाना है। देखिए जो बच्चे का जन्म होता है वो ऐसा नहीं है कि बच्चा अपने आप बाहर निकल आएगा, वो आपके हाथ में होता है। अगर आप जैसे आपका लेबर पेन शुरू हो गया, उसी के बाद आप गर्म गर्म चीज़ें लीजिए, जैसे गर्म चाय होगी, गर्म पानी हो गया, और आप टहलते रहिए, आपको बैठना नहीं है। अगर आपको बैठने का मन करता है तो आप उकड़ू पोज में बैठिए, उससे क्या होगा, आपकी जो normal delivery की प्रोसेस होती है वो जल्दी हो जाएगी। देखिए आप जितना ज़्यादा लेट करेंगे normal delivery उतनी ही लेट होगी, और ख़ासकर जो पहली डिलीवरी होती है उसमें और भी ज़्यादा लंबा टाइम लग जाता है, कम से कम बारह चौदह घंटे तक भी नॉर्मल डिलीवरी में लग जाते हैं। वैसे कुछ महिलाएं होती है जिनको बिल्कुल ही कम पेन होता है और फटाफट से एक घंटे के अंदर डिलीवरी हो जाती है, लेकिन वो सिर्फ रेयर केस ही होते हैं। और जब आपका बच्चा बाहर निकलने को होता है, उसका हेड दिखना शुरू हो जाता है, तभी डॉक्टर वहाँ पर चीरा लगा देते हैं। चीरा क्यों लगा देते? ताकि आपका बच्चा इजीली बाहर आ सके, क्योंकि अगर बच्चे के सिर के ऊपर कोई भी दबाव पड़ जाता, बच्चे कोई भी नस के ऊपर दबाव पड़ जाता, फिर बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है मानसिक तौर पर। तो इसलिए हमेशा बोला जाता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए। अगर आप डॉक्टर पूछते हैं आपसे तो आपको बोलना चाहिए कि आपको चीरा लगाया जाए। और चीरा लगाने का एक और फ़ायदा ये है, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं का क्या होता है, डिलीवरी के बाद सर्विक्स बाहर निकल आती है। खासकर ये प्रॉब्लम पहले के ज़माने में ज़्यादा होती थी, क्योंकि उस टाइम चीरा नहीं लगता था और जो बेबी को बाहर खींचते रहते थे खींचते रहते थे, उस दौरान क्या होता है, सर्विक्स बाहर निकल आती थी, जिससे नॉर्मल भाषा में ये भी बोलते हैं कि जो शरीर होता है वो डिग चुका है, बाहर निकल चुका है। तो इसलिए अपने जो टाके होते हैं उन्हें ज़रूर लगवाए, उस टाइम आपको पेन बिल्कुल भी नहीं होगा और एक वीक के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर वो ठीक हो जाते हैं।
तो उसके बाद फिर आपका बेबी बाहर आ जाता है और उसकी जो कोड होती है वो काट दी जाती है और आपको आपका बेबी दे दिया जाता है। नॉर्मल डिलीवरी के बाद एक या दो दिन के अंदर आप घर पे आ जाते हैं। तो गाइज ये थी नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस। जो भी आपके कमेंट आते हैं वीडियो उससे ही रिलेटेड बनती है। तो अगर आपके मन में और भी कोई डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट कीजिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो होती है आपके ही कमेंट पर आएगी। तो आई होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें मेरी ऐसी और यूजफुल वीडियो देखने के लिए। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में। तब तक take care, bye bye friends.